Hello friends, history with Krishna channel में एक बार आपका फिर स्वागत है। हम पाषाण काल को पढ़ रहे थे और पिछली कुछ क्लासेस में हमने पाषाण काल के शुरुआत का चरण पढ़ा, जिसको हम पुरा पाषाण काल कहते हैं। तो पाषाण काल का जो पहला भाग था वो था पुरा पाषाण काल, यानी कि पेलियोलिथिक पीरियड। पेलियोलिथिक पीरियड में ये शुरुआती चरण था और हमने देखा कि इसमें मनुष्य जो है वो पत्थरों के औजार बनाना शुरू करता है। इसीलिए पत्थर के औजार जो हैं वो आकार में बड़े हैं, बेडौल हैं और उन्नत किस्म के नहीं हैं, बहुत अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं। यानी पूरा पाषाण काल को हमने देखा था, इसको तीन भागों में बांटा गया था। एक उसका नाम था निम्न पूरा पाषाण काल, दूसरा उसका था मध्य पाषाण, मध्य पुरा पाषाण काल, और जो तीसरा उसका चरण था वो था उच्च पुरा पाषाण काल। निम्न पुरा पाषाण काल को हम कोर संस्कृति के नाम से जाने, कोर संस्कृति, क्योंकि हमने यहाँ पर देखा कि पत्थरों के कोर भाग के उपकरण बनाए गए थे। फिर हमने मध्य पुरा पाषाण काल को देखा कि फलक संस्कृति यहाँ पर डेवलप होती है। फलक संस्कृति यानी कि पत्थरों का जो फलक वाला एरिया था, हमने समझाया था आपको, उसके औजार बनने लगे। उच्च पुरा पाषाण काल में हम देखते हैं ब्लेड संस्कृति डेवलप हो जाती है, यानी कि पत्थरों के जो फलक थे उनको और धारदार ब्लेड के रूप में परिवर्तित किया गया था। यहाँ पर हम निम्न पुरा पाषाण काल जो है इसमें उत्तर भारत और दक्षिण भारत में दो प्रकार की संस्कृतियाँ फिर से देखते हैं। इसमें हम एक देखते हैं चॉपर चॉपिंग, हमने आपको बताया था चॉपर चॉपिंग पेबुल संस्कृति ये क्या थी, और एक हमने एस्यूलियन बताया था आपको, एस्यूलियन या इसको हैंड एक्स नाम भी दिया गया था, हस्त कुठार संस्कृति दक्षिण भारत में तमिलनाडु में। तो ये चीज़ें हमने देखी थी पूरा पाषाण काल यानी पेलियोलिथिक पीरियड में। अब यहाँ पर मुख्य रूप से पूरा पाषाण काल में मनुष्य जो मानव जीवन है, जो मानव है, वो क्या करता है? वो मुख्य रूप से शिकार कर रहा था। हमने देखा था शिकार कर रहा था और वो खाना बदोश था। खाना बदोश, खाना बदोश जो भोजन की तलाश में घूमते रहते हैं, यानी घुमक्कड़ हैं, वो एक जगह पे स्थायी निवास नहीं है। ये गुफाओं में रहता है, यानी शैलाश्रय है भी। इसका आश्रय किस प्रकार का है? शैलाश्रय यानी गुफा, गुफा में रहता है। ये सब कुछ वो करता है, वो पत्थरों के औजार बना रहा है, यानी कि ये क्या बना रहा है? पत्थरों के औजार, पत्थरों के औजार बना रहा है। औजार किस प्रकार के हैं? वो बड़े हैं, बड़े एवं बेडौल हैं, अच्छे नहीं हैं, बेडौल उपकरण हैं।
ये पूरा पाषाण काल की विशेषता है। चाहे वो तीनों, पूरा पाषाण काल के तीनों में यही चीज़ हम देखते हैं कि अच्छे उपकरण नहीं है। शिकार करने पर वो फोकस करता है, वो अभी खाद्य संग्राहक है, अभी खाने का उत्पादन नहीं करता, यानी वो कृषि नहीं करता है। वो क्या है? खाद्य संग्राहक है। वो क्या नहीं कर पाता है? वो अग्नि की जानकारी रखता है। वो क्या है? अग्नि की जानकारी तो रखता है, लेकिन उपयोग नहीं जानता, लेकिन उपयोग नहीं जानता है। वो कृषि नहीं जानता, कृषि वो नहीं जानता है। पशुपालन वो नहीं करता है, पशुपालन नहीं करता है। बर्तन, मिट्टी के बर्तन सबसे पहले बनाना मनुष्य शुरू करता है, वो भी ये नहीं बनाता है। ना तो वो पशुपालन करता है और ना ही बर्तन बनाता है। तो ये पूरा पाषाण काल की विशेषता है। वो कई प्रकार के पत्थरों का प्रयोग करता है। शुरुआत में वो केवल चकमक पत्थर का प्रयोग कर रहा है निम्न पुरा पाषाण काल में, यानी कि क्वार्टजाइट का प्रयोग करता है। बाद में वो जैस्पर, क्वार्टजाइट, चर्ट और फ्लिंट जैसे पत्थरों का भी उपयोग करना शुरू कर देता है। हम उत्तरोत्तर वृद्धि देखते हैं, यानी कि निम्न पुरा पाषाण काल, मध्य पुरा पाषाण काल और उच्च पुरा पाषाण काल आते आते मनुष्य नई नई चीज़ें सीख रहा है, औजार भी अच्छे बना रहा है, लेकिन फिर भी टोटल ओवरऑल उसके औजार भी बहुत अच्छे नहीं हैं और वो शिकार पे ही डिपेंड है। अब मनुष्य धीरे धीरे और उन्नति करता है और उसके औजारों में, उसके रहन सहन के तरीके में, शिकार करने के तरीके में, औजारों की प्रकृति में, पत्थरों का जो प्रयोग कर रहा था उसकी प्रकृति में और ज़्यादा परिवर्तन हो जाता है। इसकी वजह थी जलवायु परिवर्तन। ये जो पूरा पाषाण काल चल रहा था ये प्लीस्टोसीन काल में चल रहा था। ये कब चल रहा था? ये चल रहा था प्लीस्टोसीन काल में। हमने आपको बताया था प्लीस्टोसीन काल को हिमयुग कहते हैं। इसमें चार हिमयुग हुए थे। तो ये पूरा का पूरा जो समय है, जो पूरा पाषाण काल का था, वो हिमयुग में था। बर्फ़ जमी हुई थी, धीरे धीरे बर्फ़ जो है वो गल रही थी, मौसम धीरे धीरे शुष्कता की तरफ बढ़ रहा था। अब जब उच्च पुरा पाषाण काल तक आते आते इसकी समाप्ति होने के समय तक हिमयुग समाप्त हो गया और होलोसीन, इसके प्लीस्टोसीन के बाद हमने वीडियो में आपको पढ़ाया था तीन चार क्लास पहले, होलोसीन पीरियड शुरू हो जाता है। होलोसीन में मौसम गर्म हो चुका है, यानी हिमयुग खत्म हो चुका है, जलवायु परिवर्तन हो जाता है पूरी तरीके से, यानी कि शुष्क हो गया है मौसम और गर्म हो गया है। शुष्कता और गर्माहट की वजह से ये जो जलवायु परिवर्तन हुआ, पर्यावरण में परिवर्तन हुआ, उसकी वजह से जीव जंतुओं में, वनस्पतियों में भी परिवर्तन हुआ। जलवायु पे ही निर्भर करती है प्रकृति, वनस्पति, और उसके आकार में भी कमी आई। छोटे आकार के जीव जंतु डेवलप होना शुरू हो गए और फिर उन छोटे आकार के जीव जंतुओं को मारने के लिए मनुष्य ने छोटे आकार के औजार बनाना शुरू किए। जैसे छोटा है खरगोश, तो उसको मारने के लिए छोटे औजारों की ज़रूरत पड़ी, ज़्यादा धारदार औजारों की ज़रूरत पड़ी। तो इस प्रकार के औजार जब मनुष्य बनाने लगा तो उस समय को हम एक नया नाम दे देते हैं, उसको हम नाम देते हैं मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल क्यों? देखिए, जो पाषाण काल है उसके तीन भाग हैं। एक तो है पुरा पाषाण काल, पुरा पाषाण काल, और पुरा पाषाण काल के बाद में नवपाषाण काल, नवपाषाण काल। ये दोनों बिल्कुल अलग हैं। यानी पूरा पाषाण काल के जो मनुष्य के लक्षण हैं उससे नवपाषाण काल के लक्षण बिल्कुल डिफरेंट हैं। यानी नवपाषाण काल में मनुष्य पशुपालन भी खूब अच्छा करता है, कृषि भी खूब अच्छा करता है, वो आग का उपयोग भी कर रहा है, वो पहिया का आविष्कार कर लिया है, वो बर्तन चाक के ऊपर बनाने लगा है, वो पॉलिशदार बर्तन बना रहा है, सिक्का वो आश्रय बनाना सीख गया है, मकान बना मतलब बनाना शुरू, पेंटिंग सब कुछ डेवलप कर लिया है उसने। पेंटिंग वगैरह तो शुरू हो गई पहले ही उच्च पुरा पाषाण काल से, वो और ज़्यादा फाइन क्वालिटी में चीज़ों को ले आया है। यानी कि पूरा पाषाण काल से बहुत डिफरेंट है नवपाषाण काल। लेकिन जीवन में जब संस्कृति कोई डेवलप होती है, जब कोई समाज डेवलप होता है, तो नई चीज़ जो आती है वो अचानक एकदम से नहीं आ सकती। जैसे कि कल्चर में कोई भी बदलाव हो, अगर वो पत्थरों के अच्छे औजार नहीं बना पाता था या कृषि वो नहीं कर पाता था, तो अचानक ऐसा नहीं हुआ होगा कि किसी दिन वो उठा और सुबह उठा, कहा चलिए और हम कृषि करना शुरू कर देते हैं, लाइए चलिए हम जौ गेहूं बोना शुरू कर देते हैं। या अचानक किसी दिन उठा हो और कहा चलिए हम अब पशुओं को पालना शुरू कर दें आज से, और उस दिन से ये नया काल शुरू हो गया, हम मान लिए। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। जो लक्षणों में, जीवन शैली में जो परिवर्तन होते हैं वो बहुत धीमे धीमे होते हैं। लेकिन पुरा पाषाण काल से नव पाषाण काल की अगर तुलना करोगे तो बहुत डिफरेंट है, बिल्कुल डिफरेंट है। इसका मतलब बीच में एक ऐसा समय काल है जब ये चीज़ें शुरुआती चरण में रही होंगी जो नव पाषाण काल में अचानक से आ गई।
यानी कि पुरा पाषाण काल से नव पाषाण काल के बीच में एक ऐसा काल है जो संक्रमण काल है, जिसमें पुरा पाषाण काल के भी लक्षण होने चाहिए और नव पाषाण काल के भी लक्षण होने चाहिए, यानी धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा था। जैसे कि अगर हम कहें कि नव पाषाण काल में मनुष्य कृषि करने लगा, पूरा पाषाण काल में मनुष्य कृषि नहीं कर पाता था। बिल्कुल देखिए अलग चीज़ है ये। यहाँ पे पूरा पाषाण काल में कृषि बिल्कुल नहीं है और नव पाषाण काल में बहुत अच्छे तरीके से वो कृषि कर रहा है। तो क्या ये अचानक हो गया होगा? नहीं, एक संक्रमण काल है बीच में जिसको हम कहते हैं मध्य पाषाण काल। मध्य पाषाण काल वह समय काल है जिसमें पुरा पाषाण काल और नव पाषाण काल दोनों के लक्षण पाए जाएंगे, इसीलिए इसको संक्रमण काल कहेंगे। संक्रमण काल यानी कि यहाँ कृषि नहीं है, यहाँ थोड़ा थोड़ा कृषि है, लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं है कि उसको हम नव पाषाण काल कह दें। थोड़ा बहुत कृषि करने लगा है, एक दो लक्षण एक दो जगह कहीं प्रमाण मिल जाएंगे। थोड़ा बहुत वो पशुपालन भी करने लगा है, एक दो जगह छुटपुट कहीं बर्तन भी बनाने लगा है, लेकिन आगे चल कर के वो उन्हीं चीज़ों को बहुत डेवलप कर ले जाता है, तब हम उसको नवपाषाण काल कहते हैं। नवपाषाण काल में आग का वो बहुत उपयोग कर रहा है, पूरा पाषाण काल में बिल्कुल नहीं कर रहा है। तो बहुत उपयोग और बिल्कुल ना, इसके बीच का एक चरण है जहां मध्य पाषाण काल में वो थोड़ा बहुत उपयोग कर रहा है, सीख रहा है वो। तो ये सीखने का काल भी आप कह सकते हो, जहाँ पर नई नई चीज़ों को वो डेवलप कर रहा है। तो मध्य पाषाण काल पे आज हम क्लास करेंगे। मध्य पाषाण काल अगर एक लाइन में आपसे पूछे क्या है, तो आप बताएंगे मध्य पाषाण काल जो है वो पूरा पाषाण काल और नव पाषाण काल के बीच का एक समय काल है जो संक्रमण काल है, जिसमें दोनों ही कालों के यानी पूरा पाषाण काल और नव पाषाण काल के लक्षण विद्यमान हैं। बस इतना मैं समझना चाहता था, तो इतना समझ लिया। ये पूरा पाषाण काल को हमने यहाँ पे संक्षिप्त रूप से आपको बताया, मध्य पाषाण काल को समझ लिया। आइए मध्य पाषाण काल पे क्या नोट्स बनाने हैं आपको उस पर ले चलते हैं। देखिए, हमने आपको बताया कि मध्य पाषाण काल जो है वो क्यों आया, यानी कि मनुष्य के जीवन शैली में ये परिवर्तन क्यों शुरू हुए। जब भी मानव के रहन सहन, जीवन, रचना, आकार, प्रकार, प्रकृति, इसमें कोई परिवर्तन होता है तो उसके पीछे वजह होती है जलवायु। जलवायु हमारे जीवन, हमारे शरीर की बनावट, प्रकृति यानी वनस्पति और इत्यादि सब चीज़ पे फर्क डालती है। आज भी आप अगर पूरी धरती पर देखें, पूरे ग्लोब पे, तो जैसी जहाँ की जलवायु है वहाँ के जीव जंतु, पेड़ पौधे, रहन सहन, कल्चर अलग अलग होगा। कपड़ों का पहनावा, मनुष्य के अंगों का आकार, प्रकार, रंग, आँखों का छोटा बड़ा होना, त्वचा का रंग साफ या डार्क होना, हाइट, बलिष्ठ शरीर, लंबा शरीर, छोटा शरीर, या वनस्पतियाँ, किस प्रकार के पेड़ पौधे पाए जाएंगे, कौन कौन से जीव जंतु पाए जाएंगे, किस प्रकार के मकान बनेंगे, कैसे आवास बनेंगे, ये सब कुछ जलवायु पर निर्भर करता है। अगर कहीं गर्म जलवायु है, कहीं ठंडी जलवायु है, कहीं मिश्रित है बीच का, तो वो निर्धारित करता है हमारे जीवन को। जैसे कि अगर किसी क्षेत्र में बढ़िया उपजाऊ ज़मीन है, गंगा का मैदान ले लीजिए उत्तर प्रदेश का, तो यहाँ पे हमारी जीवन शैली क्या है, शाकाहारी। खूब यहाँ पे स्लोगन दिए जाते हैं, शाकाहारी बनिए, शाकाहारी बनिए। और वहीं आप नागालैंड चले जाइए उधर, या जहाँ पे अच्छे मैदानों की कमी है, जहाँ पे अन्न नहीं उपजाया जा सकता है, आप वहाँ पे नारा दीजिए शाकाहारी बनिए, शाकाहारी बनिए। क्या पॉसिबल है? नहीं, क्योंकि जहाँ पर जैसी प्रकृति है, जैसी जलवायु है, जिन चीज़ों का उत्पादन है, संभव है, वैसे ही वहाँ का रहन सहन कल्चर डेवलप हो जाएगा। जहाँ पे धूल उठ रही है, रेगिस्तान है, तो वहाँ पे पहनावा भी अलग होगा, पूरे बदन को ढकने वाले कपड़े होंगे, बालों को ढकने के लिए वहाँ संस्कृति होगी, ताकि धूल मिट्टी बालों में या शरीर में ज़्यादा प्रविष्ट ना होने पाए। और जहाँ पे स्वच्छ वातावरण होगा, धूल मिट्टी नहीं उड़ती होगी, वहाँ का पहनावा आप देखोगे तो वो डिफरेंट होगा, वहाँ का कल्चर ही डिफरेंट होगा। उसी प्रकार के आपके तीज त्यौहार होंगे, उसी प्रकार के आपके खाने पीने, रहने, उठने बैठने, निवास करने, पहनने के भाषा, बोली, आवाज़, सब कुछ बदल जाता है प्रकृति के आधार पर। तो मध्य पाषाण काल जो है वो जलवायु परिवर्तन के साथ साथ आया। देखिए, जो पुरा पाषाण काल का अंतिम समय था उसको हम कहते थे उच्च पुरा पाषाण काल। उच्च पुरा पाषाण काल, उच्च पुरा पाषाण काल का अंत हुआ, अंत, हिमयुग का अंत हुआ, हिमयुग का अंत, यानी कि हिमयुग का अंत हुआ। वहीं से हम मानते हैं कि उच्च पुरा पाषाण काल का भी अंत हुआ और होलोसीन युग का प्रारंभ हुआ। यानी इसके बाद जो शुरू हुआ वो शुरू हुआ होलोसीन, होलोसीन काल का प्रारंभ हुआ। अब होलोसीन काल का जो प्रारंभ हुआ, इसमें जो है हिमयुग का चूंकि अंत हो गया तो जलवायु क्या हो गई, यहाँ पे जलवायु जो है वो गर्म एवं शुष्क हो गई। यानी कि ये एक पर्यावरणीय बदलाव है, पर्यावरणीय, पर्यावरणीय बदलाव, एक चेंज आपको देखने को मिल रहा है। और इस पर्यावरणीय बदलाव की वजह से नए प्रकार के जीव जंतु, यानी कि आप कह सकते हो कि नए प्रकार एवं आकार के जीव जंतुओं का विकास हुआ, जीव जंतुओं का विकास हुआ। और ये जो थे वो लघु आकार के थे। अब देखिए ये वहाँ पे कोई बैठा नहीं था कि लघु आकार के थे, आप वहाँ पे बैठ के देख रहे थे कि बर्फ़ पिघल रही है और लघु आकार के आ गए। कैसे पता चलता है? पेंटिंग्स अगर आप देखने जाओगे, भीमबेटका उदाहरण ले लीजिए कि मध्य प्रदेश में भीमबेटका है, ये मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश में एक साइट है भीमबेटका। तो भीमबेटका पूरा पाषाण काल से भी रिलेटेड है, मध्य पाषाण काल से भी रिलेटेड है, नवपाषाण काल से भी रिलेटेड है। ऐसा थोड़ी ना है कि गुफा खत्म हो गई होगी, उसमें कई संस्कृतियों, कई समय के लोग मनुष्य उसमें रहा करते थे, तो अलग अलग समय पे अपने अपने समय पे उन्होंने चित्रकारी की है और उस चित्रकारी से हमको उनके जीवन का पता चलता है कि अगर उन्होंने उसमें शिकार का चित्र बनाया है और उसकी हम डेटिंग निकालते हैं तो वो बहुत पुराना है, वो पूरा पाषाण काल के समय का चित्र है। तो हम समझ जाते हैं कि पूरा पाषाण काल में मनुष्य शिकार करता था, क्योंकि जो भी मनुष्य करता नहीं है उसका चित्र कैसे बनाएगा वो। अगर वो भाले से या किसी पत्थर के औजार से वो हिरन को या खरगोश को मार रहा है, इसका मतलब वो इस प्रक्रिया को जानता रहा होगा, शिकार करता होगा, और फिर उसके साक्ष्य भी मिलते हैं। तो भीमबेटका में जब आप जाते हो तो मध्य पाषाण काल के समय के जो चित्रकारी मिलते हैं उसमें जो है वो आ, शिकार और इन चीज़ों के जो चित्र हैं उसमें जंतु छोटे आकार के बने हैं, औजार छोटे आकार के बने हैं, तो उससे पता चलता है कि जीव जंतुओं के आकार में कमी आई रही होगी। जबकि पूरा पाषाण काल के जो चित्र मिलते हैं वो आकार में जीव जंतु बड़े बने हुए हैं। तो ये सब चीज़ें डेवलप होती हैं और हम अनुमान लगाते हैं, और जो कंकाल और जीवाश्म वगैरह मिलते हैं उनसे भी पता चलता है। तो नए प्रकार के आकार प्रकार के जीव जंतुओं का विकास हुआ जो लघु आकार के थे। अच्छा, इसमें जो मानव है यानी कि छोटे छोटे जानवरों, देखिए अब एक एक चीज़ और हुई, जब देखिए हिम हिमयुगांत हो गया, ये नए जीव जंतुओं का विकास होने लगा और मनुष्य का स्थान जो था, जो ज़्यादा पर्वतीय क्षेत्रों में रहता, वो थोड़ा थोड़ा मैदानी क्षेत्रों की तरफ यानी पर्वतों के ढलानों की तरफ आगे बढ़ा। तो नए प्रकार के क्षेत्रों में वो पहुंचा, जैसे विंध्य पहाड़ी क्षेत्र से उतर के वो थोड़ा विंध्य के ढलान की तरफ आया, जैसे मिर्ज़ापुर, सोनभद्र इस टाइप के ज़िलों की तरफ वो आया, उत्तर प्रदेश के किनारे किनारे बुंदेलखंड जो क्षेत्र है। तो ऐसे क्षेत्रों तक जब वो पहुंचा, शिकार करते अपना घूमते टहलते, तो उस क्षेत्रों में वहाँ चूँकि अलग प्रकार का जीवन जीने का आपको परिस्थितियाँ मिली, तो वहाँ पे वो छोटा-छोटा आवास बनाने की कोशिश करने लगा। क्योंकि ऐसा हुआ जैसे वो कोई पहाड़ी क्षेत्र पे रहता है, मान लेते हैं ये पर्वत है कोई, और ये पहले वो यहाँ पे रहता था, यहाँ पे गुफा हुआ करती थी, वो उसी में रहता था। फिर वो शिकार ढूंढते ढूंढते किसी दिन यहाँ आ गया या दो चार दिन में, अब वो यहाँ तक वापस नहीं जा रहा, वो सोच रहा है यहाँ पे तो बहुत बढ़िया शिकार हमको मिल रहा है जीव जंतु मारने खाने के लिए, तो वो यहाँ पे कैसे रहेगा, यहाँ गुफा नहीं है, तो वो यहाँ पे छोटा मोटा आवास बनाने की कोशिश करेगा, यानी वो झोपड़ियाँ बनाने की कोशिश करेगा। पाषाण काल में जो आवास बनाए गए वो पहले घास फूस बांस बल्ली वगैरह के आवास बनाए गए। तो उत्तर प्रदेश में एक साइट है चोपानी मांडव, प्रयागराज में चोपानी मांडव, मिर्ज़ापुर, प्रयागराज, इन सब क्षेत्रों में, तो वहाँ पे झोपड़ियों के साक्ष्य मिले हैं, गड्ढे मिले हैं जिसमें बांस या बल्ली लगाई जाती रही होंगी। तो उससे पता चलता है कि मनुष्य जब धीरे धीरे मैदानी क्षेत्रों की तरफ बढ़ रहा है तो वह आवास बनाने की कोशिशें कर रहा है मिट्टी और फूस के। अभी वो कोई आर्किटेक्चर पत्थर या ईंटा ये सब नहीं बनाएगा, वो सब बनाएगा आगे चल के जब हम सिंधु घाटी की सभ्यता तक पहुँचेंगे आगे, तो वो ज़्यादा अच्छे फाइन चीज़ों को बनाएगा। अभी वो झोपड़ी वगैरह बना रहा है। तो इसमें क्या हुआ, जलवायु परिवर्तन हुआ तो मनुष्य के आवास में भी परिवर्तन हुआ। तो यहाँ पर जो है मानव जो है वो मानव नए क्षेत्रों की तरफ बढ़ा, नए क्षेत्रों की तरफ मूव हुआ, बढ़ा। और फिर उसने छोटे जानवरों को मारने के लिए, छोटे जानवरों का शिकार करने के लिए छोटे आकार के, छोटे आकार के औजार या उपकरण कह लीजिए बनाए। देखिए, आवश्यकता ही आविष्कार की जननी है। जैसे जैसे उसको ज़रूरत पड़ी होगी छोटे आकार के औजार बनाने की, तो वो छोटे औजार बनाने लगा। एक से पाँच सेंटीमीटर के औजार वो बनाने लगा छोटे छोटे। और इन सब औजारों को सबसे पहले कार्लाइल महोदय ने प्राप्त किया था, कई जगहों से प्राप्त किया था। उनको देखा गया कि छोटे छोटे औजार हैं और वो आ, बहुत बढ़िया त्रिकोण की तरह हैं, अर्धचंद्राकार हैं, समलंब चतुर्भुज जैसे हैं, यानी ज्यामितीय आकार के वो बना रहा है। पहले वो बेडौल बनाता था, अब वो उसको कुछ ज्यामितीय स्ट्रक्चर दे रहा है। तो यहाँ पे छोटे जानवरों को शिकार करने के लिए छोटे आकार के उपकरण उसने बनाए, इसलिए इसको एज ऑफ माइक्रोलिथ कहा जाता है, यानी छोटे पत्थर के औजारों का युग। वो कौन सा है? मध्य पाषाण काल, यानी ये लघु पाषाण उपकरण का काल है, समय है। लघु पाषाण उपकरण जिनको कहा जाता है माइक्रोलिथ, माइक्रोलिथ पीरियड है ये।
तो आपसे पूछ लिया जाएगा लघु पाषाणों उपकरण वाला काल कौन सा है, तो वो है मध्य पाषाण काल। लघु आकार के वो पाषाण के उपकरण बना रहा है। अभी यहाँ पे कोई धातु के उपकरण वो नहीं बना रहा है। हालांकि मध्य पाषाण काल के कुछ साइट्स पर, जैसे कि राजस्थान में एक साइट है, तो वहाँ पे आपको कुछ तांबे के बाण, बाणाग्र यानी जो तीर में लगाया जाता है ना, उस टाइप का मिलेगा। लेकिन वो माना जाता है कि वो मध्य पाषाण काल का संपर्क जो यहाँ की सब संस्कृति है उसका ताम्र पाषाणकालीन संस्कृतियों से थोड़ा बहुत संपर्क है, उसी से वो आया है। यानी आगे चल के पाषाण काल के बाद में ताम्र पाषाण काल आएगा, यानी तांबा और पाषाण दोनों का। तो धीरे धीरे धातु आएगी, लेकिन अभी नहीं है, अभी धातु का युग नहीं है, ये ये सिर्फ पत्थरों का युग है। तो छोटे औजारों का युग कौन सा है? मध्य पाषाण काल। और क्या इस काल में है? अभी मनुष्य शिकारी ही है, यानी मानव क्या है? मानव शिकारी है। शिकारी यानी आखेटक है। देखिए ये चीज़ें बार बार आप क्यों लिख रहे हैं, क्योंकि यही प्रश्न पूछा जाएगा कि क्या मनुष्य अब शिकार जो है शिकार नहीं करता है, किस समय का मनुष्य शिकारी है? तो शिकारी पाषाण काल, पूरे पाषाण काल में मनुष्य शिकारी है, लेकिन अभी नौ पाषाण काल में आते आते वो कृषक भी बन जाएगा, यानी वो खेती भी करना शुरू कर देगा। तो क्या नौ पाषाण काल में खेती शुरू करेगा? देखो खेती है, बर्तन बनाना है, आग का उपयोग है, चाक या पहिए का उपयोग है, वो सब कुछ नौ पाषाण काल में होता है। लेकिन मध्य पाषाण काल से ही, मध्य पाषाण काल का अंतिम जो समय है, जब समाप्त होने लगा और नौ पाषाण काल आने लगा, उस समय तक पहुँचते पहुँचते मनुष्य जो है वो पशुपालन भी करने लगा था, कृषि भी करने लगा था और वो बर्तन भी बनाना शुरू कर दिया था। लेकिन ये घटनाएं जब एग्जाम में टिक करने को आएंगी तो नौ पाषाण काल में आपको लगाना होगा, जब मल्टीपल चॉइस में आएगा। लेकिन कभी-कभी कथन और उस इत्यादि में वो लिख दे तो ऐसा भी ना समझना कि मध्य पाषाण काल में ये होता नहीं था। आप कंप्रहेंसिव आंसर में इसको लिखेंगे। लेकिन जैसे कि मान लिया आपसे प्रश्न इस तरीके से पूछ दिया जाए कि कृषि किस काल की प्रमुख विशेषता है, तो वो मध्य पाषाण काल में कृषि शुरू तो हो जाती है, लेकिन ये इसकी प्रमुख विशेषता नहीं है, क्योंकि कृषि बहुत इक्का दुक्का कहीं शुरुआत हो गई थी, लेकिन कृषि जो है वो प्रमुख विशेषता नवपाषाण काल की है। लेकिन अगर कहीं विकल्प में आ जाए, कहीं पे होता नहीं है कि कई कौन कौन सा सही है और उसमें लिखा हो कि कृषि की शुरुआत मध्य पाषाण काल में हो गई थी और फिर लिखे आगे लिखा हो कि अग्नि जो है वो नवपाषाण काल की विशेषता है, और फिर उसमें पूछे इसमें से कौन कौन सही है, तो दोनों सही हैं, क्योंकि कृषि शुरू हो गई थी। तो ऐसा मत समझ लेना कृषि जो है वो नवपाषाण काल की घटना है और उसमें लिख दिया है कि कृषि मध्य पाषाण काल में शुरू हो गई थी, तो ये गलत है, गलत नहीं है, सही है वो। तो यहाँ पर मानव अब भी शिकारी है, आखेटक है, खाद्य संग्राहक है, अब भी, भी वो खाद्य संग्राहक है, खाद्य संग्राहक है, खाना बदोश अब भी है, वो खाना बदोश है, लेकिन यहाँ पे छुटपुट आवास वो बनाने लगा है, यानी कि वो अभी परमानेंट तो बस्तियाँ नहीं बना रहा है, लेकिन वो अस्थायी रूप से कुछ दिन के लिए कहीं पर रुकने लगा है, तो वहाँ पे वो झोपड़ियाँ इत्यादि भी बनाना शुरू कर दिया है। तो खाना बदोश अब भी है, खाद्य संग्राहक है, शिकारी है। लेकिन देखिए मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में, मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में यानी अंत समय में, चरण में कृषि, पशुपालन, बर्तन, आग का उपयोग प्रारंभ हो गया था, प्रारंभ हो गया था, जिसमें पशुपालन तो आप लिख सकते हैं, पशुपालन तो मध्य पाषाण काल में होने लगा था, लेकिन कृषि, बर्तन इत्यादि बहुत कम होता था, तो वो आगे नवपाषाण काल में जाएगा। तो ये चीज़ें हैं। मनुष्य अब ये यहाँ तक आ गया और मुख्य रूप है छोटे आकार के उपकरण बना रहा है। तो अब आइए देखें कि हमको, अच्छा हाँ, एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो नोट करें आप। पॉइंट एक लिखें कि मनुष्य जो है, मानव शवाधान, शवाधान यानी शव दफनाना प्रारंभ कर देता है, शव दफनाना प्रारंभ कर देता है इसी समय में। मध्य पाषाण काल की ये प्रमुख घटना है। क्यों? क्योंकि सर्वाधिक जो है वो मानव कंकाल इसी समय से प्राप्त हुए हैं। सर्वाधिक, सर्वाधिक मानव कंकाल इसी समय से प्राप्त होना शुरू होते हैं, प्राप्त होना प्रारंभ होते हैं। ये पूछा जाएगा आपको कि मानव कंकाल जो है, मानव के जीवाश्म जो है वो किस समय से प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं, तो मध्य पाषाण काल से प्राप्त होना शुरू हो जाते हैं। अब इसका ये कतई अर्थ नहीं है कि इसके पहले कोई जीवाश्म नहीं मिला मनुष्य का। हमने आपको पुरा पाषाण काल में भी बताया था कि मध्य प्रदेश से एक मानव कपाल मिला था जिसको नर्मदा मानव कहा गया था, होमो इरेक्टस था वो। लेकिन पूरा का पूरा कंकाल अच्छे से दफनाया हुआ समाधि में, यानी शव दफनाने की जो प्रक्रिया शुरू हुई वो मध्य पाषाण काल में शुरू हुई, इसीलिए यहाँ कब्रिस्तान की तरह मिलते हैं। कब्रिस्तान, कब्र जो है वो घर के अंदर ही होती थी, अभी हम बताएंगे आगे। कब्र जो है वो घर के अंदर ही बनाई जाती थी, अंडाकार कब्र होती थी, ज़्यादा गहरी नहीं होती थी। तो शव दफनाने की परंपरा शुरू हो गई थी। एक, एक कब्र में एक लाश को भी दफनाते थे, एक कब्र में दो भी दफना देते थे, यानी युगल शवाधान कहते थे उसको। हम प्रश्न आएगा आपसे, युगल शवाधान किस साइड से प्राप्त हुआ है? ट्रिपल भी दफना देते थे, कहीं कहीं पे तीन दफनाए हुए और चार भी हैं। कुछ मिले हैं कब्रें जहाँ पे एक ही कब्र में चार लाशें दफनाई हुई हैं। तो सिंगल वाली तो बहुत सारी मिलती हैं, डबल, ट्रिपल और टेट्रा, यानी दो, तीन और चार सौ वाली भी कब्रें मिलती हैं। तो वो कहाँ कहाँ से मिली हैं उसको पढ़ेंगे। इस मध्य पाषाण काल में आपको इन समाधान के विषय में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, क्योंकि ये सबसे ज़्यादा कंकाल यहीं से मिलना शुरू हुए, तो बहुत सारी कब्र मिली हैं उत्तर प्रदेश में, खास करके सराय नाहर, दमदमा और लिखैया, इन सब जगहों से मिली हैं। तो अभी हम बताएंगे आपको पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले हैं, कब्रें कहाँ से मिली हैं, और आग का उपयोग करना मनुष्य ने शुरू कर दिया था तो कैसे हमको पता चला। तो उत्तर प्रदेश के सराय नाहर, दमदमा, इन जगहों से चूल्हे मिले हैं। मिट्टी में गड्ढा बना के जो चूल्हा बनता है जिसको गूल कहा जाता है, गर्त चूल्हा, उस टाइप के चूल्हे मिले हैं। तो चूल्हा मिला है, कैसे जाना चूल्हा है? क्योंकि उसमें जला जला हुआ मटेरियल मिला है। और कैसे जाना कि मनुष्य आग का उपयोग करने लगा था, क्योंकि उसमें आधा जला हुआ हड्डियाँ मिली हैं, यानी मांस को वो भून रहा था, भून के खा रहा था। तो इसका मतलब है कि वो आग का उपयोग करना शुरू कर दिया था। कृषि के साक्ष्य भी मिलते हैं। संत कबीर नगर में आ, एक साइट है, तो वहाँ से सबसे प्राचीन, इंडिया के सबसे प्राचीन जो कृषि के साक्ष्य हैं वो संत कबीर नगर की एक साइट, अभी हम आगे आपको बताएंगे, वहाँ से प्राप्त होते हैं। हालांकि पाकिस्तान की एक साइट है जहाँ सात हज़ार वर्ष पुराने साक्ष्य हैं कृषि के, लेकिन उससे भी पुराना आठ से नौ हज़ार वर्ष पुराना भारत में, उत्तर प्रदेश में संत कबीर नगर में जो साइट मिली वहाँ से प्राप्त हो जाते हैं कृषि के साक्ष्य। पशुपालन के साक्ष्य मिल जाते हैं। पशुपालन के साक्ष्य राजस्थान में बागौर है, बागौर है, वहाँ से पशुपालन। मध्य प्रदेश में आ, साइट है, वहाँ से भी पशुपालन के साक्ष्य मिलते हैं। और सबसे पहले मनुष्य ने कुत्ते को पालना शुरू किया था। क्यों? क्योंकि वो शिकार में मदद करता था। जैसे कि कैसे शुरू हुआ ये सब, जैसे कि कभी मनुष्य शिकार कर रहा होगा और कुत्ते भी शिकार करके खाते होंगे, जंगल में कभी गया होगा तो उसने देखा होगा कि कुत्ता भी उसको दौड़ा रहा है बराबर और मनुष्य भी उसको दौड़ा रहा है। कुत्ता चूँकि ज़्यादा फुर्तीला था, कुत्ते ने उस जानवर को पकड़ के मार डाला।
और फिर मनुष्य वहाँ पे पहुँच गया होगा, कुत्ते को भगा दिया या शेयर कर लिया, आधा कुत्ते ने खा लिया, आधा मनुष्य ने खा लिया। फिर मनुष्य को लगा होगा कि ये तो अच्छी बात है, ये कुत्ता तो हमारी मदद कर सकता है शिकार में, और ये पूरे शिकार तो खाता नहीं है, तो ऐसा किया जाए इसको साथ साथ रखते हैं ताकि दोनों मिल के शिकार करेंगे, मिल के खाएंगे अपना। तो मिल बांट के खाना शुरू किया उसने कुत्ते के साथ में, तो इसी से पशुपालन शुरू किया। अब यहाँ पे पशुपालन अभी व्यवसायिक नहीं है कि भैंस पाल लिया, दूध निकाल रहे हैं, फिर बेच रहे हैं, खोया बना रहे हैं, पनीर बना रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। पशुपालन बहुत प्रारंभिक स्तर पे है। कुत्ता पाल लिया तो उसका थोड़ा बहुत उपयोग वो कर रहा है अपने शिकार में मदद करने के लिए, इस टाइप का। फिर नवपाषाण काल आते आते अच्छा पशुपालन आपको दिखाई पड़ेगा। तो ये है सर्वाधिक आपको यहाँ पे मिल जाते हैं कंकाल। अब प्रक्षेपास्त्र का आविष्कार हो गया, यहाँ से आपको प्रक्षेपास्त्र, प्रक्षेप प्रक्षेपास्त्र यानी इसको आप कहते हैं धनुष, धनुष या तीर कमान, तीर कमान का आविष्कार, तीर कमान, हाँ आविष्कार ही कहेंगे इसको, तो आविष्कार ही कहेंगे, बनाया इसने। तो तीर कमान का आविष्कार कर लिया है। और जो औजार हैं वो कैसे हैं, अभी साइट्स के विषय में हम आएंगे, इतना नोट कर लिया आपने। औजार छोटे आकार के हमने बताया, तो वो किन चीज़ों के बन रहे हैं और कैसे बन रहे हैं, क्योंकि मुख्य चीज़ तो हमने आपको शुरू से बताया है कि अभी आपको मुख्य फोकस औजारों की प्रकृति पे ही करना है। औजार ही मेन करेक्टर है इस पाषाण काल का। तो औजार हमने क्या बताया, छोटे आकार के हैं। औजार कैसे हैं, औजार माइक्रोलिथ हैं, यानी लघु पाषाण, लघु पाषाण के औजार हैं जो एक से पाँच सेंटीमीटर के हैं। इसको जो है सर्वप्रथम सर्वप्रथम कार्लाइल महोदय, कार्लाइल ने विंध्य श्रेणी, विंध्य श्रेणी के क्षेत्र, खास करके जैसे मिर्जापुर जिला, मिर्जापुर के मुरहना पहाड़ से प्राप्त किया। सर्वप्रथम इन्होंने ही प्राप्त किया था यूपी में, मिर्जापुर से। औजार माइक्रोलिथ हैं। औजार जो हैं वो कैसे हैं, औजार ज्यामितीय आकार के हैं, यानी कि आप देख रहे हो ना कि ज्यामितीय आकार ले लिया है। ऐसा नहीं कि बस फोड़ा, पत्थर को तोड़ा और फलक बना लिया, चॉपर बना लिया, चॉपिंग बना लिया, ऐसे नहीं, बेडौल नहीं है। अब वो उसको औजार दे रहा है, वो फ्लूटिंग तकनीक का प्रयोग कर रहा है। फ्लूटिंग तकनीक यानी पत्थरों को रगड़ घिस के और परत परत छुड़ा करके वो पैना बना रहा है, औजारों को आकार दे रहा है, त्रिभुज की तरह बना रहा है, समलंब चतुर्भुज की तरह बना रहा है। वो अर्धचंद्राकार, जैसे हंसिया देखा होगा ना गेहूं काटने का, वैसा बना रहा है। तो वो अचानक से या ऐसे ही अनायास नहीं बन जाएगा, उसके लिए तकनीक चाहिए, यानी मनुष्य की बुद्धि होनी चाहिए कि इसको एक आकार देना है। जैसे कि एक पत्थर है, उस पत्थर पे आप दूसरे पत्थर से चोट किए, पत्थर ऐसे टूट गया और इस तरीके से वो धारदार बन गया। तो ये धार बन गई, ये धार तो इधर आ गया, लेकिन ये आपके पूरे कंट्रोल में नहीं है कि वो कैसा बनेगा, वो कितने आकार का टूटेगा या किस आकार को प्राप्त करेगा, वो कोई आपके कंट्रोल में नहीं है। धीरे धीरे जब मनुष्य डेवलप हुआ, पूरा पाषाण काल में तो ऐसे ही वो चोट करके बना रहा था, लेकिन मध्य पाषाण काल आने तक वो फ्लूटिंग तकनीक का प्रयोग कर रहा है, यानी इसको घिस करके रगड़ के और धीरे धीरे तोड़ करके वो अपने मनचाहे आकार का बना रहा है, यानी अच्छी क्वालिटी का औजार बना रहा है, छोटे आकार का है लेकिन वो उसको एक ज्यामितीय आकार दे रहा है, यानी कि औजार जो हैं वो ज्यामितीय आकार के बन रहे हैं। कैसे बन रहे हैं? मुख्य रूप से वो त्रिभुज की तरह बना रहा है, त्रिभुज बना रहा है, वो समलंब चतुर्भुज बना रहा है, चतुर्भुज बना रहा है, वो चंद्राकार बना रहा है, चंद्राकार, अर्धचंद्राकार, वो अर्धचंद्राकार बना रहा है, जिसे इस तरीके से बना रहा है, वो त्रिभुज के आकार का ऐसे उपकरण बना रहा है छोटा सा, एक से पाँच सेंटीमीटर के, यानी छोटे औजार हैं, छोटे छोटे औजार हैं पाँच सेंटीमीटर के, छोटे छोटे, वो ऐसा त्रिभुज बना रहा है। तो इसको जब वो फेंक के मारेगा तो इसका कोई भी कोना लगेगा जाके शिकार को और उसे घायल करेगा। वो इस तरीके से चतुर्भुज बना रहा है, वो इस तरीके से अर्धचंद्राकार यानी इस तरीके से बना रहा है, वो इस तरीके के जैसे हंसिया होता है ना, उस तरीके के बना रहा है औजार, वो अर्धचंद्राकार। त्रिभुज के आकार का जैसे बाण होता है ना, तीर कमान हमने बताया ना, तो तीर के आगे जो लगाया जाता है आगे पत्थर का औजार, तो वो त्रिभुज के आकार का है, हंसिया जैसा है, वो काटने के लिए बना रहा है वो। तो सर्वप्रथम औजार ये कार्लाइल महोदय ने प्राप्त किए थे ये। तो औजारों के आकार इस तरीके के हैं, माइक्रोलिथ इनको छोटे पाषाण के औजार कहा जाता है। और देखिए इसी काल में कौन से पत्थर वो उपयोग करने लगा, देखिए क्वार्टजाइट, क्वार्टजाइट जो है वो पूरा पाषाण काल से ही यूज कर रहा है मनुष्य। तो क्वार्टजाइट है, फ्लिंट है, जैस्पर है, चर्ट है, ये हमने पूरा पाषाण काल में ये सभी पत्थर देखे थे कि पूरा पाषाण काल में मनुष्य इन पत्थरों का प्रयोग कर रहा था। तो अब इसमें लगा दीजिए प्लस, यानी कि अब अब वो और नए पत्थर ले आया है जो इससे ज़्यादा बेहतर हैं। वो कार्लेनियन ले आया है, कार्नेलियन, वो कैल्सिडोनी ले आया है, कैल्सिडोनी, वो जो है स्फटिक ले आया है पत्थर आदि वो उपयोग करने लगा है। प्लस, एक प्लस और लगाइए, यानी कि ये तो देखिए पूरा पाषाण काल से ही है, ये पूरा पाषाण काल से ही प्रयोग इन पत्थरों का वो करता रहा है, इन वाले का। ये हमने प्लस लगा दिया, यानी ये नए पत्थर और ले आया। तो कभी आपसे प्रश्न आ सकता है कि मध्य पाषाण काल में और कौन से नए पत्थर यूज़ करने लगा, तो कार्लेनियन है, कैल्सिडोनी है, स्फटिक है आदि और भी हैं, यूज करने लगा। इसके साथ साथ एक प्लस और हमने लगाया कि यहाँ पर अब वो हड्डी और सींग के उपकरण और बनाने लगा है। यहाँ पर हड्डी, सींग के उपकरण एवं आभूषण भी बनाने लगा है, वो आभूषण पहनने वाले बनाने लगा है। पूरा पाषाण काल में कहीं एक, एक छुटपुट एक दो हड्डी के कुछ मिल जाते हैं, खास करके हड्डी की मूर्ति मिली थी एक जो है लोहदा नाला से प्रयागराज में, बेलन घाटी हमने बताया था। तो वहाँ पर हड्डियों का भी बहुत उच्च पुरा पाषाण काल आते आते थोड़ा बहुत हड्डी देखने को मिल जाती है। हमने बताया ना कि कोई घटना अचानक से नहीं हो जाती, वो पिछले से ही थोड़ा बहुत शुरू हो गया था। लेकिन अब मध्य पाषाण काल में हड्डी एवं सींग के आभूषण और उपकरण खूब मिलेंगे। सराय नाहर, महदहा से, उत्तर प्रदेश के तमाम साइड से सब आपको ये देखने को मिलेंगे। तो ये है पत्थर यहाँ पे आ गए। क्या उपकरण बना रहा है औजार, तो वो औजार में जो है वो वाणाग्र जैसे हैं, यानी तीर, जिसको आप कह सकते हो तीर, जो बाण के आगे लगाया जाता है तीर, वो बना रहा है, वो बाणाग्र बना रहा है। वो हंसिया, यानी आप कह सकते हो अर्ध चंद्राकार में हंसिया, आरी बना रहा है वो, यानी कि वो टेढ़े मेढ़े टेढ़े मेढ़े ब्लेड बना रहा है वो, वो चाकू बना रहा है। और जो पुराने सब चल रहे थे ब्यूरिन, स्क्रेपर, पॉइंट यानी छिद्रक, ये सब बना रहा है। ये चीज़ें आ गई हैं मध्य पाषाण काल में, छोटे आकार के उपकरण वो बना रहा है। उपकरण जो है ज़्यादातर फलक के हैं, लेकिन ऐसा नहीं कोर के नहीं हैं। आप कोई भी चीज़ इंड नहीं कर रहे हैं अभी, यानी कम होता जा रहा है कोर का उपयोग, लेकिन ज़्यादातर फलक के बने हुए हैं। फलक और कोर हमने आपको समझाया हुआ है, ब्लेड के भी बने हैं, फलक के भी बने हैं, कोर के भी बने हैं। तो ज़्यादातर औजार जो हैं वो फलक के औजार हैं, फलक के औजार हैं और फ्लूटिंग तकनीक से बने हैं। फ्लूटिंग तकनीक, फ्लूटिंग तकनीक का मतलब यहाँ पे है परत दर परत छुड़ा करके धीरे धीरे आकार को कम किया गया है और तराशा गया है इस पत्थर को परतें छुड़ा करके।
तो ये पाषाण, जो पुरा पाषाण काल है उसके प्रमुख कुछ लक्षण हैं। ये जो समाधान हमने बताया, तो यहाँ पे परलोक में भी शायद या आफ्टर डेथ, मृत्यु के बाद में भी इनको विश्वास है कि जो मनुष्य है वो खाता पीता या क्रियाकलाप करता होगा, यानी परलौकिक जीवन में भरोसा है इन लोगों को। अब ये कहोगे ये कैसे पता चल गया, उनको क्या भरोसा है, कोई चैट हुई है, व्हाट्सअप हुआ है, ईमेल हुआ, कैसे पता चला? पता इससे चलता है कि ये जो दफन है उनके साथ में उपयोगी वस्तुएं भी दफन की गई हैं। तो उपयोगी वस्तुएं यानी बर्तन या औज़ार या खाने पीने का सामान, ये सब रख देते थे समाधि में अंदर। तो ये क्यों रख देते थे? क्योंकि उनको ये भरोसा रहा होगा कि परलौकिक जीवन भी है, यानी मरने के बाद में भी व्यक्ति किसी न किसी रूप में रहता होगा और वो इन चीज़ों का उपयोग करेगा। तो यहाँ पे आप लिख सकते हो कि वो समाधान कर रहा है और पारलौकिक, पारलौकिक जीवन में विश्वास करता है। विश्वास, पारलौकिक जीवन में वो विश्वास करता है। वजह क्या है? सबके साथ, सबके साथ उपयोगी उपकरण, सामान दफन है। तो ये इससे पता चलता है कि उसको विश्वास है कि मरने के बाद में भी चीज़ों का उपयोग वो करता होगा। तो इतने हमने आपको कुछ खास पॉइंट बताए औजारों के विषय में। अब, अब, अब क्या हमको जानना है? अब हमने इतना सारा कथा आपको बता दिया है, तो अब आपको साक्ष्य देने पड़ेंगे। साक्ष्य का मतलब है अब इंडिया के मैप पे कुछ स्थान पॉइंट करने हैं कि आप कह रहे हो कि पशुपालन करने लगा था, कैसे? तो राजस्थान की साइट है बागोर, भीलवाड़ा ज़िले में, वो दर्शानी है आपको। आप कह रहे हो कि झोपड़ियाँ बनाने लगा था, तो कहाँ मिली झोपड़ी? तो आप बताओगे उत्तर प्रदेश की चौपानी मांडो प्रयागराज में। आप कह रहे हो कि छोटे छोटे उपकरण प्राप्त हुए, तो कहाँ कहाँ से प्राप्त हुए? आप कह रहे हो कि समाधान वो करने लगा था, यानी समाधियाँ बनाने लगा था, तो किन किन जगहों से समाधियाँ मिली? आप कह रहे हो कि एक दफनाते थे दो, एक कब्र में, एक कब्र में तीन तीन, एक कब्र में चार चार दफनाते थे, तो कैसे पता चला? तो आपको बताना पड़ेगा कि दो, दो वाली कब्र कहाँ मिली है, तीन वाली कब्र कहाँ मिली है, चार वाली कब्र कहाँ मिली है। उन जगहों के नाम आपको बताने होंगे, जैसे सराय नाहर है, दमदमा है, महदहा है, लिखैया है, इन सब जगहों का नाम आपको बताना पड़ेगा। सब यूपी में है, प्रतापगढ़ ज़िले में है। अगर आप कह रहे हो कि तीर धनुष चलाने लगा था, तो तीर धनुष कहीं से मिला होगा, कुछ तीर वीर, तो बागोर से मिला, कहाँ से मिला उन जगह का नाम आपको बताना है। आप कह रहे हो कि चूल्हे पे वो मांस भूंजने लगा था, यानी पका के खाना शुरू कर दिया था, आग का उपयोग करने लगा था, तो कहाँ से मिला वो? तो आपको उस जगह का नाम बताना होगा कि सराय नाहर राय, प्रतापगढ़ जिला, उत्तर प्रदेश, वहाँ से मिला है। तो ये सब कुछ युद्ध का भी संकेत मिल जाता है। हम बताएंगे साइट जहाँ से एक शव मिला जिसमें तीर चुभा हुआ है, यानी कि सामूहिक कुछ युद्ध वगैरह हुआ होगा तभी लड़ाई हुई है, तो इसके साथ भी मिल जाते हैं। तो हम नेक्स्ट क्लास में एक मैप बना करके एक एक साइट पे बात करेंगे। वेरी इंपॉर्टेंट है, खास करके बगौर है, महादहा है, लहुरा देव की बात करेंगे, संत कबीर नगर, जहाँ से जौ की खेती के सबसे प्राचीनतम साक्ष्य इंडिया में मिले हैं। हम लंघनाज की बात करेंगे गुजरात में, हम महादहा, लिखैया, चौपानी मांडो उत्तर प्रदेश की साइट्स पे बात करेंगे। मध्य प्रदेश के जो है भीमबेटका पे बात करेंगे। तो ये सब जगहों पर हम बात करेंगे। पशुपालन के साक्ष्य कहाँ कहाँ से मिले हैं इन पे बात करेंगे। तो मैप पे हम एक तरफ मैप बनाएंगे जिसमें हम सारे स्थानों को पॉइंट करेंगे और किस स्थान से क्या क्या विशेषताएं मिली हैं। जैसे हमने कहा कि वो हड्डी और सींग के उपकरण बनाने लगा था, तो कहाँ से मिलते हैं हड्डी सींग के? तो सरायनाहर से मिलते हैं, महादहा से मिलते हैं, दमदमा से मिलते हैं, लिखैया से मिलते हैं, इन सब जगहों से मिलते हैं। तो किन किन जगहों से प्राप्त हुए वो आपको बताना होगा। छोटे आकार के उपकरण मिले तो लंघनाज गुजरात में बहुत अच्छे उपकरण प्राप्त हुए हैं जो छोटे आकार के हैं। तो एक तरफ हम मैप बनाएंगे और एक तरफ एक एक हेडिंग डाल के हम लगभग आठ या दस प्रमुख जो स्थान हैं मध्य पाषाण काल के और उन जगहों से क्या चीज़ एग्जाम के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट मिली है उनको लिखना होगा। मुख्य रूप से पशुपालन, कृषि के साक्ष्य, हड्डी के उपकरण कहाँ से मिले। देखो लघु पाषाण उपकरण तो सब जगह से मिले, तो हड्डी के उपकरण जहाँ से मिले वो इम्पोर्टेंट हो जाता है। पशुपालन के साक्ष्य कहाँ से मिले, आग के उपयोग यानी चूल्हे कहाँ से मिले, आभूषण हमने कहा तो आभूषण कहाँ से मिला है, तीर कहा तो तीर कहाँ से प्राप्त हुआ है, अगर हमने कृषि कहा है तो कृषि का साक्ष्य कहाँ से मिला है। ये खास करके आठ या दस साइट हैं, स्थान हैं, उनके नाम आपको मैप पे दिखाने हैं और क्या मिला है वो चीज़ हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। तो आशा है कि मध्य पाषाण काल को आप समझ गए होंगे। मध्य पाषाण काल में आपको पुरा पाषाण काल के भी लक्षण मिल रहे हैं और नव पाषाण काल के भी लक्षण मिल रहे हैं। अब एक प्रश्न इस तरह आ जाएगा कि मध्य पाषाण काल में कौन से लक्षण हैं जो नव पाषाण काल की तरफ ले जा रहे हैं। तो देखिए आग का उपयोग, पशुपालन, कृषि, ये बर्तन बनाना, ये सब चीज़ें आगे आएंगी ना, तो इनकी शुरुआत हो गई है, तो ये नव पाषाण के लक्षण हैं। पूरा पाषाण के लक्षण यानी पुराने समय के लक्षण क्या हैं, तो हमने आपको बताया। देखिए वही सब पत्थर यूज किए जा रहे हैं, वही पत्थरों के औजार बनाए जा रहे हैं, वही शिकार, वही खाना बदोश जीवन, वही घुमक्कड़ जीवन शैली, तो ये सब पुरानी कल्चर है और नया कल्चर भी आ रहा है। तो दोनों के लक्षण हैं कि नहीं है? इसीलिए मध्य पाषाण काल को संक्रमण काल कहा जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है ये। इसको क्या कहा जाता है? इसको संक्रमण काल कहा जाता है। संक्रमण काल, ट्रांजिशन, ट्रांजिशन पीरियड।
तो संक्रमण काल किस किस चीज़ के बीच में? पूरा पाषाण और नवपाषाण काल के बीच में। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक और बेहतर क्लास के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद।